नमस्ति दोस्तों, आज हम सरद नौरात्री के बारे में बात करेंगे। साल में चार नौरात्री आती हैं, लेकिन सरद नौरात्री का ही उस्सव मनाया चता है। इसा क्यों? इस सरद नौरात्री मनाने के पीछे एक रोचक कहान है। महिसासूर इंदु धर्म में एक असूर था। वो ब्रह्मरुसी कस्यप और दनु का पोता और रंब का पूत्रत था महिसी का पाई था। उसे लोगों के बीच एक दोखे बाज राक्षस के रुप में जाना जाता है। जो अकार बदलकर बुरे कार्यक किया करता था। अंता तह उसका देवी पार्वती ने वद कर दिया। जिसके बाद उन्हें महिसासूर मर्दिने की उपाधी प्राक्त हुई। नवगरात्रिकात योहार महिसासूर और देवी दूर्गा के बीच इस यूद को दर्साता है। जिसका समापन विजया दस्मी में होता है। चो उसके अंत का उत्सव है। बुराईप और अच्छाईटी विजय की योह कहाने हिंदू धर्म विसेस रुप से साक्त संप्रदाई में गोहरा प्रतिकात्मक्ता रखती है। और दोनों को कई दक्षेन भारत और दक्षेन पूर्व A.C.I हिंदू मंदिरों में दरीन महात्मे में से सुनाया और फिर से फ्रस्तुत किया गया है। महिसाशूर कोन था? महिशाशूर शुरुष्टी करता ब्रह्मा का महान भक्त था और ब्रह्मा जी ने उन्हें वर्दान दिया था कि कोई भी देवता या दानव उस पर विजय प्राप्त नहीं कर सकता। महिशाशूर बाद में स्वर्ग लोग के द्यवताओं को परेशान करने लगा और प्रुथी पर भी उत्पात मचाने लगा उसने स्वर्ग पर अचणक आक्रमा कर दिया और इंद्र को पढरास्त सवर्ग पर कपज़ा कर लिया तथा सभी द्यवताओं को वहां से खढ़ेड देवगण परिशान होकर त्रीमूर्थी ब्रह्मा, विश्रू और महिस के पास सहाइता के लिए पहुंचे, सारे देवतावने फिर से मिलकर उसे फिर से परास्त करने के लिए यूद किया, परन्तु वे फिर हार गेंगे, कोई उपाई न मिलने पर देवतावने उसके विनास के लिए दूर्गा का सर्जन किया, जिसे सक्ति और पार्वति के नाम से भी चाना जाता है। देवी दूर्गा ने महिसा सुर्पर आक्रमा को उससे नो दिनों तक यूद किया, और दस्वे दिन उसका वद किया। इसी उपलक्ष में हिंदू भक्तकण दस दिनों का त्योह दूर्गा कुशा मनाते हैं, और दस्वे दिन को विज्या दस्वे के नाम से जाना जाता है, जो बुराईप और अच्छाई का प्रतिक है।